नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका online special यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, कहा जाता है क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत में। कर्तव्य पथ पर जो भी मिला यह भी सही वह भी सही, वरदान नहीं मांगूंगा हो कुछ पर हार नहीं मानूंगा। दोस्तों, ये शब्द है भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के, इसलिए आप हार नहीं मानिए, प्रयास करते रहिए और online special यूट्यूब चैनल आपके साथ है। दोस्तों, ये विशेष क्लास चल रही है रेल्वे RPF की, मात्र 15 दिनों में हम लोग जो है उसका कवर, कवर कर रहे हैं इतिहास और भूगोल का सेक्शन। आज हम लोग जो देखेंगे भारत की परिवहन व्यवस्था के बारे में हम लोग जानेंगे। हम लोग जो आज देखेंगे पिछले 15 वर्षों में जो कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं उन सवाल को हम लोग कवर करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, क्वेश्चन से रिपीट होते हैं, आपको पता है हर एग्जाम में जो है क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो ये पिछले 15 वर्षों के जो है सवाल हम लोग कवर कर रहे हैं आज। अ, दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो online special यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, बिना समय गंवाए हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों, टॉपिक शुरू करने से पहले थोड़ा सा बेसिक हम लोग अभी जानेंगे और उसके बाद जो है, आ, पिछले 15 वर्षों के सवाल हम लोग देखेंगे। दोस्तों, ये भारत का म-, मानचित्र है, सभी लोग जानते हैं। हम लोग इसमें जो है सबसे पहले परिवहन की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले नंबर पे, अ, जो अब हमारा आएगा सबसे बड़ा जो रहेगा, चाहे वो सड़क की बात करें, रेलवे की बात करें, तो सबसे पहले रेलवे अगर हम लोग देखेंगे, फिर हम लोग सड़क के बारे में जानेंगे, जानेंगे कि सड़क परिवहन कितना है, अ, फिर उसके बाद जो है, अ, जहाज बंदरगाह कितने हैं, अ, और आखिरी में वायुयान या एयरपोर्ट जिसे बोलते हैं। तो ये दोस्तों मुख्य, अ, जो चार जो चीज़ें हैं वो हम लोग अभी इसके बेसिक जान लेते हैं, फिर इस पे जो सवाल आते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उनको कवर करेंगे। तो सबसे पहले रेलवे की बात करें, रेलवे की, रेलवे की बात करेंगे दोस्तों, तो इसका जो रूट है, रेलवे का रूट है, तो भारत में कितना फैला हुआ रूट है वो, तो वो सड़सठ हज़ार तीन सौ अड़सठ, थ्री सिक्सटी एट, यानी सड़सठ हज़ार तीन सौ अड़सठ किलोमीटर जो है रेलवे का क्या है रूट है। ध्यान रखें दोस्तों, कंफ्यूजन ना रखें, है ना, ये रूट की बात हो रही है। इसके बाद जो अगर अपन रेलवे की बात करेंगे तो इसका रनिंग ट्रैक कितना है, तो रनिंग ट्रैक की बात करेंगे दोस्तों तो वो कितना किलोमीटर फैला हुआ है, वो तिरानवे हज़ार नौ सौ दो किलोमीटर लगभग दोस्तों इतना जो है इसका क्या है रनिंग ट्रैक है। किसका, रेलवे का। ध्यान रखिए, विश्व के दूसरे स्थान पे हम लोग आते हैं। रेलवे की अगर बात करेंगे तो सबसे, अ, सेकंड लार्जेस्ट नेटवर्क है भारत का, अ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रेलवे। आइए देखते हैं दोस्तों, सड़क की बात करेंगे या रोड की बात करेंगे, रोडवे की बात करेंगे तो इसकी जो सड़क, अ, जो लंबाई है लगभग लगभग लंबाई भारत में जो है चुम्बालीस हज़ार, अ, चुम्बालीस लाख, माफ़ी चाहूँगा, चुम्बालीस लाख किलोमीटर जो है लगभग क्या है सड़कें भारत में फैली हुई है। अ, परिवहन की दृष्टि से देखेंगे तो ये जो रोड है वो परिवहन का 80% कंट्रीब्यूट करता है भारत में सड़क। ध्यान रखें दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
और विश्व की अगर बात करेंगे अपन तो विश्व में जो है भारत का कौन सा स्थान है, तो वर्ल्ड में जो है जैसे रेलवे में सेकंड है तो सड़क में थर्ड स्थान पे हम लोग रखते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, रेलवे, रेलवे और रोड की बात हो गई। फिर चाहे हम लोग बात करें जहाज़ की, जहाज़ पानी से, पानी से जो मार्ग बनता है अपना, उसकी अगर हम लोग जो बात करेंगे तो उस, उस दृष्टि में, जहाज रानी की दृष्टि में हम लोग देखेंगे सत्रहवें स्थान पे है विश्व के, सत्रहवें स्थान पे हम लोग। फिर ये जो जहाज रानी कंपनी कुल क्षमता तिरालीस प्रतिशत भाग शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के पास है, यानी कंपनी है जिसका नाम है शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, जिसका गठन जो हुआ 20 अक्टूबर 1961, 1961, इसमें इसका गठन हुआ था कंपनी का। और वो लगभग 43% जो है वो रखती है, पूरा इंडिया का 43% कंट्रीब्यूशन उसी का है। दोस्तों अगर अंत, अंतर्देशीय जल परिवहन की बात करेंगे अपन लोग भारत के, तो भारत के परिवहन योगदान, इसकी लंबाई अगर अपन बात करें अंतर्राष्ट्रीय यानी वर्ल्ड लेवल की अगर अपन लोग बात करेंगे, अंतर, अंतर्देशीय जिसकी बात करेंगे अपन लोग, तो उसमें जो है कुल लंबाई भारत के पास 18,800 किलोमीटर की है भारत के पास। नदी मार्ग अगर बात करेंगे जिसमें, तो नदी मार्ग कितना हो जाएगा, नदी मार्ग है इसमें <clears throat> चार हज़ार, चौदह हज़ार पाँच सौ किलोमीटर। तो ध्यान रखें दोस्तों, छोटी छोटी चीज़ें हैं ये। और नहर की बात करेंगे, ये नदी हो गई, नहर की बात करेंगे दोस्तों तो नहर की चार हज़ार तीन सौ, लगभग चार हज़ार तीन सौ किलोमीटर है। तो ये जो है अपन लोगों ने जहाज की बात कर ली। बंदरगाह हैं, तेरह प्रमुख बंदरगाह हैं, उनके भी बारे में बात करेंगे। तो इसके लिए हम लोग एक विशेष तथ्य का पार्ट जरूर लेके आएंगे, तो आप बने रहिए Online Special को इस चैनल पे, और वीडियो के अंत तक आप रहें क्योंकि अभी हम लोगों को सवाल देखना बाकी है। वायु की बात करेंगे दोस्तों, वायु परिवहन की, तो सबसे पहली उड़ान, उड़ान आपको पता होगी या नहीं भी पता हो तो कब उड़ी थी भारत में, इंडिया की बात हो रही है तो इंडिया में फर्स्ट फ्लाइट जो उड़ी थी वो कब हुई थी, 1911 में, ठीक, ये हुई थी। ये इलाहाबाद से नैनी तक हुई थी, ध्यान रखें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इलाहाबाद से नैनी तक। आ, फिर उसके बाद जो है चीज़ें बढ़ती चली गई और अलग-अलग जो है पोर्ट उनो बनते चले गए, एयरपोर्ट उनो, इसकी संख्या कितनी है इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो वीडियो को दोस्तों हम लोग लंबा नहीं करेंगे, आ, सीधे हम लोग हमारे टॉपिक पे आते हैं, हम लोग सवाल देखते हैं पहले, और इसका एक जो विशेष तथ्य आएगा उसमें हम लोग इसको डिस्क्रिप्शन में बात करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला जो सवाल होगा हमारा, कौन से बंदरगाह मुख्यतः कुद्रेमुख लौह अयस्क का निर्यात करते हैं? तो कुद्रेमुख लौह अयस्क का निर्यात कौन करता है? न्यू मैंगलोर करता है। एक और करता है दोस्तों, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। ये सब इंस्पेक्टर परीक्षा उन्नीस सौ निन्यानवे में पूछा गया था दोस्तों सवाल। अगला देखते हैं, दिल्ली से अमृतसर, अमृतसर किस राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा जुड़े हुए हैं? तो वो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक एन एच वन जिसे कहते हैं। ये भी 1998 में पूछा गया था दोस्तों सवाल। आगे देखते हैं, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारतीय रेल किस राज्य में पैलेस ऑन व्हील गाड़ी चलाई? तो वो कहाँ चलाई थी? राजस्थान में चलाई थी। Very very important, palace on wheel ये 2002 में पूछा गया था पीटी परीक्षा। भारत का वह कौन सा बंदरगाह है जिसे मुक्त व्यापार क्षेत्र कहा जाता है? तो वो किसे कहता है? हाँ, कांडला को कहा जाता है। ये भी 2002 में पूछा गया था दोस्तों सवाल। आगे देखते हैं, कुद्रेमुख लौह अयस्क का निर्यात किन दो बंदरगाह से होता है? तो एक अभी अपन लोगों ने देखा न्यू बेंगलोर, और एक और कहाँ पे होता है? मार्मा गोवा से होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, इस पे सवाल बनते हैं कुद्रेमुख पे। वह सड़क कौन सी है जो हिमालय में विश्व के चार ऊंचे दर्रों को पार करती है? तो कौन सी है? मनाली से लेह तक की। सदाए सरहद बस सेवा द्वारा जोड़े गए दो शहर कौन से? तो दिल्ली व लाहौर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 2005 में पूछा गया सब इंस्पेक्टर परीक्षा में। तो दोस्तों ये रेलवे ही नहीं, आ, रेलवे के साथ साथ आपकी जो है SSC हुई या अदर एग्जाम हुई जहाँ स्टैटिक जीके पूछा जाता है, तो ये उसको भी कवर कर रहा है आपका पार्ट। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहे और अभी तक आपने जो इसके पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उनको भी देखना आप ना भूलें। आगे देखते हैं, इस समय भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत उद्यम उद्गम है तो भारतीय रेलवे। अभी आपने देखा है कि कितना लंबा इसका ट्रैक है, कितने लोग यहाँ पर काम करते हैं। इस पे एक विशेष अलग ही वीडियो हम लोग अलग से वीडियो बना बनाएंगे जिसमें आपको पूरी जानकारी रहेगी परिवहन की, जो चारों परिवहन की हम लोगों ने बात करी, चाहे वो रेलवे हुए, सड़क हुई, एयरपोर्ट हुए, तो उसके लिए भी हम लोग एक विशेष पार्ट लेके आएंगे। अभी हम लोग पिछले पंद्रह वर्षों के सवाल को देखते हैं। आगे देखते हैं, 2007 में पूछा गया था दोस्तों सवाल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे देखते हैं, भारत और पाकिस्तान के बीच रेल सेवा थार एक्सप्रेस भारत से कहाँ, भारत में कहाँ से शुरू हुई? दो चीज़ें कवर हो रही दोस्तों, एक तो कहाँ से शुरू हो रही है, बाड़मेर से शुरू हो रही है, और नाम क्या था रेल सेवा का, तो वो क्या था, थार एक्सप्रेस। ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपको करना है। और ऐसे ही एक हम लोगों ने पार्ट बनाया था, एक सवाल से चार जवाब, अगर आपने वो नहीं देखा हो तो उसमें बहुत सारे सुमेल हम लोग लेके आए थे, तो दोस्तों उसका लिंक आई बटन पे मिल जाएगा, आप उसको भी देखना बिल्कुल भी ना भूलें। आगे देखते हैं, कोंकण रेल से, रेलवे जोड़ती है, तो कहाँ से कहाँ तक जोड़, जोड़ती है वह, रोहा से बेंगलोर तक। मार्मा गोवा पत्तन या जिसे पोर्ट कहते हैं कहाँ पर है, तो वो गोवा में स्थित है। ये एम टी एस दो हज़ार तेरह में पूछा गया था सवाल। पर्थ से लंदन का सबसे छोटा हवाई मार्ग कौन सा है, तो कौन सा आ, कौन सा है वो हवाई मार्ग, पर्थ, मोम्बास, रोम और लंदन, ये सबसे छोटा है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। माल ढुलाई के लिए सबसे व्यस्त रेलवे जंक्शन कौन सा है, तो दिल्ली कोलकाता जंक्शन जो है सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन है। आगे देखते हैं, सेतु समुद्रम शिप कनाल प्रोजेक्ट से चेन्नई और तूतीकोरिन के बीच कितनी समुद्री मील दूरी कम करने की संभावना है, तो वो कितनी है, चार सौ चौंतीस किलोमीटर। एमटीएस में पूछा गया, कन्याकुमारी से कोलंबो जाने के लिए क्या पार करना पड़ता है, तो कौन सी आ, खाड़ी पार करनी पड़ती है, तो ये मन्नार की खाड़ी पार करनी पड़ती है। एमडीएस में पूछा गया था। भारत का दूसरा सबसे बड़ा रा, राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच सिक्स से पहला अपन लोगों ने देख लिया, ये दूसरा है। ये पुलिस बल की एसआई परीक्षा 2013 में पूछा गया था। जर्मनी के मुख्य मार्ग हवाई सड़क नेटवर्क को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं ऑटो वॉन कहा जाता है। प्रसार भारती में पूछा गया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 2013 का है दोस्तों सवाल। कौन से दो शहर उत्तर दक्षिण कॉरिडोर से जुड़े हुए हैं? तो श्रीनगर से कन्याकुमारी जो है जुड़े हुए हैं शहर। राजीव गांधी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विमान पत्तन कहाँ यानी पोर्ट कहाँ पर स्थित है? तो वो कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में स्थित है। कांडला पत्तन पोर्ट कहाँ पर स्थित है? तो खंबात की खाड़ी में स्थित है। दोस्तों ये आ गए सुमेल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सीधे सीधे चार क्वेश्चंस बनते हैं आपके, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको छोड़ो बिल्कुल भी ना छोड़ो आप। तो सबसे बेस्ट तरीका है आपको चीज़ों को रिवाइज करने का, लर्न करने का ईजी वे में। उत्तर पूर्व रेलवे गोरखपुर, ये मुख्यालय और जोन की बात हो रही दोस्तों, ध्यान रखें आप। पूर्वी तटवर्ती रेलवे तो उसका भुवनेश्वर क्या है मुख्यालय। पूर्वी रेलवे कोलकाता में मुख्यालय है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे बिलासपुर में क्या है इसका मुख्यालय है। आगे अगला सुमेल देखते हैं दोस्तों, संस्थान और वह स्थान उसके। रेलवे स्टाफ कॉलेज जो है बड़ोदरा में स्थित है। केंद्रीय रेलवे विद्युतीकरण विद्युतीकरण संगठन इलाहाबाद में स्थित है। पहिया व धूरा कारखाना बेंगलोर में स्थित है। रेल डिब्बा कारखाना कपूरथला में स्थित है। आगे देखते हैं कोंकण रेल किन दो राज्यों से होकर गुजरती है? तो वो महाराष्ट्र, गोवा व कर्नाटक से होकर गुजरती है। तीनों जो है उससे राज्यों से होकर गुजरती है। तो दोस्तों यह आज हम लोगों ने विगत पंद्रह वर्षों में जो सवाल पूछे गए थे एग्जाम में कहीं ना कहीं उनको हम लोगों ने यहाँ पर कवर किया है भारतीय परिवहन से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक विशेष तथ्य का पार्ट हम और लेके आएंगे जिसमें आपको यह जो है इसको डिस्क्रिप्टिव वे में हम लोग समझाएंगे। वो चार वो चारों जो हम लोगों ने परिवहन के साधन देखे उन सभी को डिस्क्राइब करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो Online Special को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर बनता है और अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद दोस्तों।